chandrayaan-3 का रोवर प्रज्ञान चांद की सतह पर लगातार सक्रिय है और हर रोज चांद से जुड़ी दिलचस्प जानकारियां भेज रहा है। चांद पर प्रज्ञान रोवर कितनी दूरी तय कर चुका है, इसरो की तरफ से इस बारे में जानकारी दी गई है। 2 सितंबर को इसरो ने बताया कि दूरी के मामले में रोवर ने नाबाद सेंचुरी लगा दी है। इसरो का कहना है कि चांद की सतह पर प्रज्ञान रोवर ने अब तक 100 मीटर से ज्यादा की दूरी तय कर ली है और चांद की सतह पर यह सफर अभी जारी है। इसरो ने इस जानकारी के साथ एक तस्वीर जारी की है जिसमें रोवर को सीधे जाते हुए देखा जा सकता है। इसके बाद रोवर अपना रास्ता बदल लेता है और दूसरी दिशा में मुड़ जाता है। इससे पहले 31 अगस्त को इसरो ने बताया कि चंद्रयान-3 के लैंडर विक्रम पर लगे payload instrument for lunar seismic activity यानी ILSA ने चांद की सतह पर भूकंप जैसी प्राकृतिक घटना को रिकॉर्ड किया। इसरो का कहना है कि भूकंप 26 अगस्त को आया था और अब भूकंप के सोर्स की जांच की जा रही है। इसरो ने यह भी बताया है कि ILSA payload micro electromechanical systems यानी MEMS technology पर आधारित है और ऐसा पहली बार है कि जब चांद की सतह पर इस तरह का उपकरण भेजा गया है। चांद पर होने वाले कंपन को इसी उपकरण ने रिकॉर्ड किया है। इससे पहले भी विक्रम लैंडर ने चांद और रोवर प्रज्ञान से जुड़ी अलग अलग तस्वीरें और वीडियो भेजी हैं। ऐसे ही एक वीडियो में प्रज्ञान रोवर गोल गोल घूमता हुआ दिखाई दे रहा है। इसरो ने चंद्रयान-3 की 23 अगस्त को चांद के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करवाई थी।
स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम।